नमस्कार साथियों, साइंस की महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी पार्ट तैंतालीस में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ साथ जो भी आगामी एग्जाम में आने के जो लायक प्रश्न हैं वो प्रश्न मैंने इसमें इंक्लूड किए हुए हैं, तो आप इन्हें कंठस्थ याद रखिएगा। शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न आता है, हमारे शरीर में निस्यंदन द्वारा मूत्र का निर्माण करने वाला अंग कौन सा होता है? तो वो होता है वृक्क। कालाजार नामक रोग का कारक क्या है? तो वो होता है प्रोटोजोआ। एड्स का कारक क्या है? तो एड्स का जो कारण है वो एचआईवी वायरस के द्वारा होता है। बैक्टीरिया जनित रोग युग्म क्या है? तो वो होता है हैजा तथा क्षय रोग। ये जो है वो बैक्टीरिया द्वारा होते हैं। वायरस जनित रोग का समूह है, तो वायरस जो होता है वो उनसे होता है, एक तो इन्फ्लुएंजा और डेंगू बुखार, ये जो रोग हैं ये वायरस द्वारा होते हैं। फिर बात करते हैं, शिशु अवस्था में टीका लगाने के साथ साथ एक के एक के अंतराल में तीन बार दवा जिस बीमारी से बचने के लिए पिलाई जाती है वह कौन सी है? तो वह है पोलियो। ठीक है, पोलियो की दवा पिलाई जाती है। मलेरिया रोग उत्पन्न करने वाला कारक कौन सा है? तो वो होता है प्रोटोजोआ। शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र को नष्ट करने वाला कारक है तो वो होता है एड्स रोग। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका द्वारा फैलाए जाने वाला रोग कौन सा है? तो वो होता है पेचिश, जिसे अमीबायोसिस कहा जाता है। फेफड़ों के संक्रमित होने पर लक्षण प्रकट होते हैं तो वो होती है खांसी आती है। स्वयं की जैव रासायनिक प्रणाली जिस सूक्ष्म जीव में होती है तो वह कौन सा है? तो वह है बैक्टीरिया। वह रोग जो एक बार होने पर पुनः होने की संभावना नहीं रहती है तो वह रोग होता है चेचक। ठीक है। भोजन का पाचन होता है तो भोजन का जो पाचन है वो आमाशय में होता है। पचित भोजन पर अवशोषित होता है तो पचित भोजन जो है वो अवशोषित होता है छोटी आंत में। जीभ पर स्थित स्वाद कलिकाओं का कार्य क्या होता है? तो उनका कार्य होता है भोजन का स्वाद देखना। ठीक है। अवयस्क मानव के मुंह में दांतों की संख्या प्राय कितनी होती है? तो वो होती है चालीस। एक श्वास तथा सांस का अर्थ क्या होता है? तो वो होता है एक अंतःश्वसन और एक उच्छ्वसन। ठीक है, एक सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, वही एक सांस की परिभाषा होती है। शरीर में बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ने से होने वाला रोग कौन सा है? तो वो होता है पीलिया रोग, जिसमें सर्वाधिक सर्वप्रथम जो प्रभावित होते हैं तो एक तो नाखून और आंखें होती है। दाद रिंगवर्म रोग का कारक है तो वो होता है कवक। वायरस जनित रोग है तो वायरस जनित रोग होता है पोलियो। हेपेटाइटिस बी नामक विषाणु द्वारा फैलने वाला रोग कौन सा है? तो वो है पांडु रोग। डिप्थीरिया रोग का दूसरा नाम क्या है? तो डिप्थीरिया जो रोग है उसका नाम है गलघोटू रोग। हमें सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है तो सर्वाधिक ऊर्जा वसा से प्राप्त होती है। हमारे शरीर में जल का प्रतिशत कितना होता है? तो जल का प्रतिशत जो है वो सत्तर से अस्सी प्रतिशत होता है लगभग। रतौंधी नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये होता है विटामिन ए की कमी से। हृदय रोग व रक्तचाप को बढ़ावा देने वाला अवयव कौन सा है? तो वो है वसा। संपूर्ण विश्व में शुद्ध के वितरण के लिए जिम्मेदार है तो वो होता है लुइस पाश्चर।
पोलियो वैक्सीन में प्रवेश होता है, पोलियो वैक्सीन में प्रवेश होता है एंटीजन का, ठीक है। एल्कोहली किण्वन के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला सूक्ष्म जीवी है तो वो होता है सैकेरोमाइसीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शर्करा से अल्कोहल का निर्माण के कारण है तो वो होता है सूक्ष्म जीव के कारण, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न होते थे दोस्तों, पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।